हेलो, जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, मैं हुकम सिंह आपके अपने YouTube channel exam maths में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, जैसा कि आपको पता होगा, हमने SSC MTS 2022 को टारगेट करते हुए मैथ्स के लिए एक सीरीज चला रखी है, जिसमें हम कर क्या रहे हैं। देखिए, SSC MTS 2021 के जितने भी प्रीवियस ईयर्स के पेपर्स हैं उनमें से हम मैथ्स का पोर्शन डिस्कस कर रहे हैं। देखिए दोस्तों, SSC exam की अगर हम बात करें तो इसकी तैयारी का जो मेन तरीका होता है, आप बस प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कीजिए, उन पर अपनी पकड़ मजबूत कीजिए, अपने कॉन्सेप्ट्स डेवलप कीजिए। तो दोस्तों देखिए, आप आजकल का जो MTS का लेवल है ना, वो बहुत ही हाई लेवल है। SSC CGL mains के क्वेश्चंस कई बार आपको MTS में देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। तो देखिए, आप इससे पहले हम एक लेक्चर कंप्लीट कर चुके हैं, उसको जाके देखिए, आपको एग्जाम का लेवल अपने आप पता चल जाएगा। और उन इतने अच्छे क्वेश्चंस के लिए जो बेस्ट अप्रोच, एक एग्जाम ओरिएंटेड अप्रोच क्या हो सकती है, वो आप उस लेक्चर को जाके देखिए, आपको पता चल जाएगा, ठीक है। तो चलिए कंटिन्यू करते हैं और आज के इस लेक्चर में हम 5 अक्टूबर 2021 को जो सेकंड शिफ्ट में पेपर हुआ था उसको डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया, आज के इस लेक्चर में हम 5 अक्टूबर 2021 को जो सेकंड शिफ्ट में पेपर हुआ था उसको डिस्कस करेंगे। ये इस सीरीज़ का लेक्चर 2 है। इससे पहले हम एक लेक्चर कंप्लीट कर चुके हैं। अगर आपने नहीं देखा है तो आप उसको जाके देखिए और एक प्रॉपर वे में इस सीरीज़ को फॉलो कीजिए ताकि आपको प्रॉपर बेनिफिट मिल सके। देखिए, इस सीरीज़ में हम कर क्या रहे हैं, जो भी SSC MTS 2021 के प्रीवियस ईयर्स के पेपर्स हैं उनमें से हम मैथ्स का पोर्शन डिस्कस कर रहे हैं कम्प्लीटली एग्जाम ओरिएंटेड अप्रोच के साथ। अगर आपको मेरे द्वारा समझाए गए कॉन्सेप्ट्स, ये लेक्चर्स पसंद आते हैं तो आप मेरे यूट्यूब चैनल EXAM MATHS को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं और लेते हैं पहला क्वेश्चन। क्या कह रहा है, the average of the 10 numbers is 18.2, ठीक है। The average of the first 4 numbers is 16.6 and that of the last 7 numbers is 20.8। कह रहा है अगर चौथे नंबर को एक्सक्लूड कर दें तो जो रिमेनिंग नंबर्स हैं उनकी एवरेज क्या होगी। तो देखिए, अच्छा क्वेश्चन है, कैसे करेंगे मैं आपको बताता हूँ। कह रहा है कि 10 नंबर्स हैं टोटल और उनकी एवरेज गिवन है हमें कितनी, 18.2, ठीक है। उनमें से पहले 4 नंबर्स की एवरेज गिवन है 16.6, 4 नंबर्स की भाई 16.6 है, और जो लास्ट के 7 नंबर्स हैं उनकी एवरेज है कितनी, 20.8, ठीक है। तो देखिए, जो ओवरऑल 10 नंबर्स की एवरेज है वो कितनी है, 18.2, और ये 16.6 18.2 से कितनी कम है, 1.6 कम है। कितने पर कम है, इन 4 पर। तो 16 चौका 64 यानी कि 6.4 कम हो जाएगी। अगर हम 20.8 की बात करते हैं तो ये 18.2 से कितनी ज़्यादा है, 2.6 ज़्यादा है, कितने पर, इन 7 पर, ठीक है। तो ओवरऑल कितनी ज़्यादा हो जाएगी, 7 6 42, 4 7 2 14 और 4 18.2 ज़्यादा हो जाएगी। तो ओवरऑल वेरिएशन कितने का आएगा, प्लस का 12 में से 4 गए तो 8, 17 में से 6 गए तो 11.8 का। तो हम कह सकते हैं जो, यानी अगर हम चौथे नंबर को एक्सक्लूड कर रहे हैं तो टोटल 10 नंबर थे, उनमें से बचे कितने, 9। तो यानी कि बाकी नंबर्स पे जो एवरेज है, बाकी नंबर की एवरेज पे क्या फ़र्क पड़ेगा भाई, 18.2 तो एवरेज थी, तो यहाँ प्लस का वेरिएशन है तो उसमें से माइनस का वेरिएशन होगा, तो 11.8 को बाकी के 9 में बांट दीजिए। तो देखिए 9 एकम 9 बचे कितने, 2, 9 9 3 27, तो 1.3। तो यानी कि 18.2 माइनस में 1.3 कर दीजिए। तो देखिए 12 में से 3 गए तो 9 और 17 में से 1 गए तो 16, 16.9 हमारा आंसर हो जाएगा, जो कि ऑप्शन 1 में है। I hope आपको कॉन्सेप्ट अच्छा लगा होगा। अगला क्वेश्चन लेते हैं। क्या कह रहा है, the total surface area of a solid right circular cylinder is 880 centimetre square और जिसकी हाइट भी गिवन है हमें 13 सेंटीमीटर, ठीक है। और इसका वॉल्यूम है वो गिवन है हमें 11 के, तो के की वैल्यू बतानी है। तो देखिए जो टोटल सरफेस एरिया होता है सिलेंडर का, उसका फॉर्मूला होता है 2 पाई are into में आर प्लस में एच, ठीक है। तो ये वैल्यू रखिए 2 गुना में पाई का मान 22/7 गुना में आर की वैल्यू हमें यहाँ से निकालनी पड़ेगी, आर प्लस में एच गिवन है हमें 13 और ये गिवन है हमें कितने के बराबर, 880 के बराबर, ठीक है। इसको काट लीजिए, देखिए 22 दूनी 44 दूनी 88 यानी कि 20 बार कटेगा, ठीक है। तो हमारा यहाँ से क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगी are square plus में 13r और देखिए बराबर में जाके हो जाएगा 140 और उसको इधर लाएंगे तो माइनस का 140 बराबर 0, मैंने डायरेक्ट लिख दिया है। तो देखिए गुना करें तो माइनस का 140 आना चाहिए और जोड़ करें तो प्लस का 13, तो आपको पता होना चाहिए ये दो ऐसी संख्याएं बन जाएंगी, माइनस का 7 और प्लस का 20, ठीक है। तो यहाँ से आर की वैल्यू आप देख सकते हैं कितनी आ जाएगी हमारी 7। क्वाड्रेटिक इक्वेशन आपको सॉल्व करनी आनी चाहिए, मैंने डायरेक्ट निकाल दिया है आर की वैल्यू, यानी कि हमारी रेडियस आ जाएगी 7। अब कह रहा है वॉल्यूम गिवन है हमें, देखिए वॉल्यूम होता है, वॉल्यूम का फॉर्मूला होता है कितना, पाई are square into में एच, ठीक है। ये वॉल्यूम का फॉर्मूला होता है, तो रख दीजिए पाई का मान 22/7 इंटू में आर हमने निकाली अभी 7, तो 7 इंटू में 7 इंटू में ऊंचाई गिवन है हमें कितनी 13 और ये गिवन है हमें 11 के बराबर, ठीक है। तो देखिए 1 7 से तो 7 कट जाएगा और 11 से कटेगा 2 बार, तो यहाँ से 7 दूनी 14, 13 गुना में 14, के की वैल्यू आ जाएगी 13 गुना में 14, तो 13 13 169 और 13 182 हमारा आंसर आ जाएगा।
ऑप्शन 2। ठीक है, अगला क्वेश्चन लेते हैं। क्या कह रहा है, average of the two digit numbers, यानी 37 है, एक 45 है और एक 6x है और एक x6 है, दे रखा है 48। तो कह रहा है इसकी एवरेज कितनी होगी। तो देखिए यहाँ आपको मेनली x की वैल्यू निकालने का खेल है। ठीक है, तो देखिए मैं लिखता हूँ 37 है एक नंबर, एक 45 है और एक x6 है और एक 6x है और एक x6 है। इनकी ओवरऑल एवरेज दे रखी है हमें कितनी, 48। तो देखिए मैं किस तरीके से आपको बताता हूँ, थोड़ा ध्यान दीजिएगा। देखिए ये जो 37 है ये 48 से कितनी कम है, 8 और 3 यानी कि 11 कम है, और 45 कितनी कम है, -3। तो इन दोनों पे जो वेरिएशन आया है वो कितने का आया, -14 का। तो इसका मतलब इन दोनों पे +14 का वेरिएशन होगा। ठीक है, तो देखिए अगर हम x का मान 1 रखते हैं तो ये बनेगा हमारा 61 और 16, जो कि अगर इसमें 48 के साथ देखते हैं तो ये बहुत ज़्यादा गैप आ रहा है, यहाँ प्लस के 14 का गैप नहीं आएगा। ठीक है, अगर हम 2 रखते हैं तो हमारा 62 26 बनेगा, तो भी बहुत दूर रहेगा। ठीक है, 3 रखते हैं तो देखिए 63 और 36, अगर हम देखते हैं वेरिएशन तो 48 से 63 कितना ज़्यादा है, 12 और 3 प्लस का 15, और 36 8 और 4 माइनस का 12, तो ये भी नहीं है। तो अगर हम x की वैल्यू 4 रख के देखते हैं तो हमारा बनेगा 64 और 46। अब देखिए हम 48 के साथ वेरिएशन देखते हैं तो कितना आता है हमारा, देखिए 64 48 से 12 और 4 प्लस का 16 और 46 माइनस का 2। तो हम यहाँ क्लियरली देख सकते हैं कि इन दोनों का जो वेरिएशन आ रहा है वो प्लस का 14 आ रहा है। इसलिए हम कह सकते हैं कि जो हमारी संख्याएं होंगी वो 64 और 46 होंगी। तो यहाँ से हम हमारी x की वैल्यू कितनी आ गई, 4। क्लियर। अब देखिए इसमें रख दीजिए 4 चौक 16 और 3 19, और एक दूसरी संख्या है 4 और 7 11। तो इनकी एवरेज निकालें तो 19 और 11 30 बटे 2 कितनी आ जाएगी, हमारी एवरेज आ जाएगी 15। यही हमसे पूछा था, 15 हमारा आंसर होगा ऑप्शन 2। I hope आपको क्लियर होगा, कॉन्सेप्ट अच्छा लगा होगा। अगला क्वेश्चन लेते हैं। क्या कह रहा है, the ratio of the speeds of A and B is 2:5। देखिए ए और बी है जिनकी स्पीड का रेशियो हमें गिवन है कितना, 2:5। तो क्या कह रहा है, to cover a certain distance if A takes 15 minutes more than B then how much time in minutes will B take to cover the same distance. तो देखिए अगर ये हमारा स्पीड का रेशियो है तो फिक्स डिस्टेंस के लिए हमारा टाइम का रेशियो कितना हो जाएगा, 5:2। हमारे हिसाब से बी ए है, हमारे हिसाब से ए कितना ज़्यादा समय ले रहा है, 3, और सवाल के हिसाब से कितना ले रहा है, 15 मिनट। तो 3 की वैल्यू 15 है तो 1 की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 5। हमसे पूछा है बी का समय, तो बी की वैल्यू कितनी है समय में, 2, तो 2 की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 5 गुना 10 मिनट। तो ये हमारा आंसर होगा। ठीक है, ऑप्शन 3। अगला क्वेश्चन लेते हैं। तो देखिए क्या कह रहा है, a person saves 28% of his income. तो देखिए किसी व्यक्ति की अगर इनकम 100 थी तो उसने उसमें से 28% यानी कि 28 की सेविंग कर ली, तो उसका खर्चा, उसका एक्सपेंडिचर कितना हो गया, 72। ठीक है, अब क्या कह रहा है, उसकी इनकम 20% से बढ़ जाती है। तो देखिए उसकी इनकम में अगर 20% का इंक्रीमेंट होता है तो उसकी इनकम कितनी हो जाएगी, 120। ठीक है, और उसका जो एक्सपेंडिचर है, खर्चा, वो 5% से रिड्यूस हो जाता है। इसका 5% कितना हो जाएगा, 10 पॉइंट होगा, इसका 7.2, तो यानी कि 3.6 की कमी हो जाएगी। तो 72 में से 3 गए तो 69, यानी कि 68.4 बनेगा। ठीक है, अब क्या कह रहा है, then his savings increases by x percent। तो यानी कि उसकी सेविंग में कितना इंक्रीमेंट होगा हम वो निकाल लेते हैं। तो देखिए हम इनकम में से अगर एक्सपेंडिचर घटा देते हैं तो हमारी सेविंग आ जाएगी। तो देखिए 120 में से अगर हम 68.4 घटाते हैं तो 10 में से 4 गए तो 6, 9 में से 8 गया तो 1, 11 में से 6 गए तो 5, यानी कि 51.6 आ जाएगा हमारा। ठीक है, तो आप मुझे बताइए सेविंग में कितने का इंक्रीमेंट है। तो देखिए 6 का 6 आएगा, 11 में से 8 गए तो 3, 4 में से 2 गए तो 2, तो यानी 23.6 का इंक्रीमेंट है। कितने के ऊपर, इस 28 के ऊपर भाई, 28 तो 100 के ऊपर कितना। देखिए पॉइंट हटाने के लिए मैं 0 लगा देता हूँ और गुना में 100, एक 0 से एक 0 काटिए, 7 से काटेंगे तो बनेगा हमारा 7 या 21, बचे 2, 7 से नहीं कटेगा। तो देखिए 2 से काटेंगे या फिर 4 से काटिए, 4 पंजे 20, बचे 3, 4 नाम 36, और 4 से काटेंगे तो 7 बार, तो बनेगा हमारा 590 अपॉन में 7। तो देखिए 7 अट्ठू 56 बचे 3, 7 चौक 28 बचे 2, 7 या 21, तो लगभग 84.3% हमारा आंसर होगा ऑप्शन 2। I hope आपको क्लियर होगा। अगला क्वेश्चन लेते हैं, क्या कह रहा है, when x is subtracted from each, यानी इन चारों में से अगर हम x घटाते हैं तो जो नंबर हैं वो प्रोपोर्शन में प्राप्त होते हैं। तो कह रहा है इसकी वैल्यू बता दीजिए। तो हमें यहाँ मेन टास्क है हमारा, जो हम सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं ना x, उसकी वैल्यू निकालनी। तो देखिए 24 में से x घटाते हैं और 30 में से x घटाते हैं तो ये प्रोपोर्शन में हो जाते हैं। तो मैंने ये डायरेक्टली प्रोपोर्शन में लिख दिए हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ आप थोड़ा सा सोचेंगे तो आप क्लियरली यहाँ देख सकते हैं कि अगर हम यहाँ इसमें से 36 में से 6 घटाते हैं तो 30 आ जाएगा और 46 में से 30 घटाते हैं तो 40 आ जाएगा, जो कि ये 3:4 दिखा रहा है। अगर हम इसको चेक करते हैं तो 24 में से 6 गया तो 18, ठीक है, और 30 में से 6 गए तो 24, और 8 से काटेंगे तो 8 3 24, सॉरी 6 से काटेंगे तो 6 3 18, 6 चौक 24, ठीक है। तो ये बनेगा हमारा 6 चौक 24, तो यानी 3:4। तो यहाँ 3:4 यानी कि हमारा सेटिस्फाई हो गया। इसका मतलब हुआ कि हमारी x की जो वैल्यू है वो है 6। बाकी आप वैल्यू पुट करके देख सकते हैं, ठीक है। अब देखिए x का मान इसमें रखिए, तो 6 दूनी यानी 2, देखिए मैं लिख देता हूँ 2x plus 3 and 3x plus में 2। अब यहाँ अगर हम x की वैल्यू 6 रखते हैं तो हमारा बनेगा 6 दूनी 12 और 3 15, और इंटू में 6 3 18 और 2 20, और इसका मीन प्रोपोर्शन इसने पूछा है तो यानी कि अंडर रूट में आ जाएगा ये, ठीक है। तो इसको आप क्या लिख सकते हो, 5 गुना में 3 इंटू में 5 गुना में 4 लिख सकते हैं 20 को, ठीक है। तो कितना बनेगा हमारा, देखिए 1 5 बाहर आ जाएगा, 1 4 में से 2 बाहर आ जाएगा और अंदर बचेगा √3, ठीक है। तो कितना बनेगा हमारा 10 √3 हमारा आंसर होगा, ऑप्शन 3, ठीक है। अगला क्वेश्चन लेते हैं, क्या कह रहा है, A sold an article to B at a loss of 20%, ठीक है जी। देखिए ए ने, मान लेते हैं ए के लिए वो चीज़ 100 की थी, उसने 20% के लॉस पर बेच दी बी को, तो यानी 80 रुपये में बेची है। फिर कह रहा है बी ने सी को इसे 32% के प्रॉफिट पर बेचा है, तो यानी सी को बी ने कितने रुपए में बेचा है, यानी 80 के 32% यानी 132 बटे में 100, 1 0 से 1 0, ठीक है। तो गुना करिए, 8 दूनी 16, 1 3 8 104 और 105 बटे में 10, यानी कि 105.6 में बेची है, ठीक है जी। और कह रहा है C sold it to D at a loss of 20%, तो यानी कि डी को जो बेची है वो 20% के लॉस पर, तो हम कह सकते हैं कि 105.6, 20% का लॉस मतलब 1/5 यानी कि 4/5 में बेची है। पॉइंट हटाने के लिए नीचे 10 रख देते हैं, ठीक है। तो कितना बनेगा हमारा, देखिए ऊपर नीचे 2 से गुना कर लीजिए ताकि ये 10 बन जाए, 5, ठीक है। अब देखिए 8 से गुना करिए, 8 6 48, हासिल का 4, 8 पंजे 40 और 4 44 और 8 एकम 8 बट अपॉन में 100, यानी 2 के बाद पॉइंट, यानी कि 84.48 में बेची है डी को सी ने, 84.48 में, ठीक है जी। क्या कह रहा है, अगर ए का लॉस is 35 रुपये less than that of C, तो मुझे बताइए ए को कितना लॉस हुआ है। देखिए ए ने 100 रुपये की चीज़ यहाँ 80 में बेची है, तो यानी कि 20 का लॉस हुआ है, ठीक है। और जो सी को कितना लॉस हुआ है, सी ने 105 की चीज़ 84.48 में बेची है, तो देखिए घटा लेते हैं 105.6 और 84.48, ठीक है। तो 60 में से 48 गए तो 12, 5 में से 4 गए तो 1 और 10 में से 8 गए तो 2, यानी 21.12 का इसको लॉस हुआ है। कह रहा है जो सी को हुआ है ना, जो ए को हुआ है वो सी से कितना कम है, 35 रुपये। तो हमारे हिसाब से कितना कम है, हमारे हिसाब से कितना कम है भाई, 1.2, ठीक है। और सवाल के हिसाब से कम है 35, तो हम कह सकते हैं इस 1.2 की वैल्यू ही 35 है, ठीक है। तो पूछा क्या है, बी ने कितने में ख़रीदा, यानी कि 80 की वैल्यू पूछी है, तो निकाल दीजिए। बी के लिए देखिए पड़ेगा, यानी कि जो 35 वैल्यू है वो 1.2 की है, पॉइंट के लिए मैं ऊपर 0 रख देता हूँ, गुना में 80 की वैल्यू हमसे पूछी है, ठीक है। तो काटिए इसको, 4 से काटेंगे तो 1.12 है ये, सॉरी। तो देखिए ये क्या है, 1.12 है, तो मैं 1 0 यानी 00 रख देता हूँ पॉइंट हटाने के लिए, गुना में 80 की वैल्यू हमसे पूछी है, ठीक है जी। देखिए 16 सत्ते 112 होता है और 7 से काटेंगे तो 5 बार, ठीक है। 16 से काटेंगे तो ये भी 5 बार, तो 5 पंजे 2500 हमारा आंसर आ जाएगा। ऑप्शन 2 हमारा आंसर होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन लेते हैं। क्या कह रहा है, there is a rectangular plot, 120 metre लंबी और 98 मीटर चौड़ी कोई रेक्टेंगुलर प्लॉट है, ठीक है जी, बना लेते हैं। मान लेते हैं ये वो रेक्टेंगुलर प्लॉट है जिसमें इसने लेंथ गिवन है 120 और ब्रेड्थ गिवन है कितनी, 98, ठीक है। With semi circular flower beds along the breadth on both sides of the plot, कह रहा है दोनों तरफ सेमी सर्कुलर फ्लोर बेड्स लगाई गई हैं, यानी कि कुछ इस तरीके से दोनों तरफ लगाई गई हैं, इधर भी और इधर भी। तो देखिए ये दोनों सेमी सर्कुलर मिला के हमारा एक सर्कल बना देंगी, और ये टोटल इसका जो डायमीटर है वो 98 है, तो इसकी रेडियस कितनी होगी 49। तो एक ऐसा सर्कल हमें प्राप्त हो गया जिसकी रेडियस कितनी है 49। ठीक है, तो कह रहा है the cost of putting a fence all around the plot at 16.50 per metre. तो देखिए निकाल दीजिए, इसमें क्या है। देखिए इसका तो बनेगा, एक तो कंप्लीट सर्कल बन जाएगा 2 पाई are, plus में एक ये लेंथ जुड़ जाएगी दोनों, तो यानी 2L। ठीक है, तो देखिए 2 गुना में 22/7 गुना में 49, ठीक है, प्लस में 120 दूनी 240। ठीक है, ये क्या आया हमारा पेरीमीटर। ठीक है, तो यानी कि जो हमने फेंसिंग जहाँ जहाँ लगानी है वो पेरीमीटर आ गया। तो देखिए सत्तू सत्तू 49, तो 22 सत्ते 154 दूनी 308। ठीक है, ये आ गया हमारा 308 प्लस में 240, कितना बना 40 और 8 48, यानी कि 548। और कितने के रेट से लगानी है इस पर फेंसिंग, 16.50 के रेट से, तो गुना कर दीजिए वही 548 गुना में 16.50 बटे में 100। ठीक है, तो देखिए 1 0 से 1 0, 5 से काटेंगे दो बार, 5 से काटेंगे तो 5 तिया 15, 5 तिया 15। ठीक है, 2 से काटेंगे तो 2 दूनी 4, 2 सत्ते 14, 2 चौक 8, तो गुना करिए 3 चौक 12 और 27 तिया 81 और 1 82 गुना में 2 2 8, कितना आ जाएगा 2 4 8 और 2 10, 90 42। तो ये हमारा आंसर होगा ऑप्शन 2। ठीक है, अगला क्वेश्चन लेते हैं। By selling an article for रुपये 820 अभी को 18% का लॉस होता है, तो हम कह सकते हैं कि जो 820 वैल्यू है वो 82% की वैल्यू है। पूछा क्या है हमसे कि उसका सेलिंग प्राइस क्या होना चाहिए, उसको 125.5% का प्रॉफिट पे। ठीक है, पॉइंट हटाने के लिए बटे 10 कर लेता हूँ। ठीक है, तो देखिए काटिए इसको 1 0 से तो 1 0, 82 से 82, तो आंसर कितना आ जाएगा हमारा 1255। ये आंसर होगा। इजी से क्वेश्चन था, ऑप्शन 3 हमारा आंसर होगा। अगला क्वेश्चन लेते हैं। क्या कह रहा है, what least number must be subtracted from 2963 so that the resulting number when divided by 9, 10 and 15 the remainder in each case is 5। तो देखिए आप तरीके के ऊपर ना जाके इसको थोड़ा ऑप्शन से चेक करते हैं।
देखिए हर केस में अगर 5 रिमाइंडर बच रहा है तो इसका मतलब वो संख्या है वो 5 फालतू है। तो अगर हम इसमें से 5 घटा देते हैं तो वो पूरी पूरी भाग जानी चाहिए, बिल्कुल। तो इसमें से अगर हम 5 घटाते हैं तो कितनी संख्या बनेगी हमारी, 2958, इसमें से 5 घटा के, ठीक है। अब ये संख्या इसमें से ऐसा क्या घटाया जाना चाहिए कि ये पूरी पूरी भाग जाए 9, 10 और 15 से। तो देखिए वो संख्या जो 10 से पूरी पूरी भाग जाएगी उसके लास्ट में क्या आना चाहिए, 0। और 0 कब आ सकता है, जब इसमें से यूनिट डिजिट उस संख्या का 8 घटेगा, ठीक है। तो इसमें से यूनिट डिजिट आप देख सकते हैं कि वो एक ही ऑप्शन है, ऑप्शन 2, तभी ये 10 से भाग होगी, ठीक है। बाकी आप चेक करके देख सकते हैं। 2958 में से अगर हम 78 घटाते हैं तो देखिए 0, 15 में से 7 गए तो 8 और इधर बचेगा 28। अब आप देखिए 10 से भी भाग जा रही है ये संख्या, 9 से भी जा रही है क्योंकि 8 8 16, 16 और 2 18, डिजिट्स का सम 18 हो रहा है, और 15 से भी भाग जाएगी क्योंकि 18 से 9 से जा रहा है तो 3 से भी जाएगा और 10 से जा रहा है तो 5 से भी जाएगा, ठीक है। तो इसलिए हमारा ऑप्शन 2 आंसर होगा। अगला क्वेश्चन लेते हैं, क्या कह रहा है, इसकी वैल्यू निकालनी है हमें। तो देखिए पहले हम इसको सॉल्व करते हैं, कितना बनेगा, पहले ऑफ को सॉल्व करेंगे तो 3/10 गुना में 4/9, तो देखिए 3 3 9, 2 दूनी 4, 2 पंजे 10, तो कितना बनेगा हमारा 2/15, ठीक है जी। यहाँ तक 2/15 बन गया हमारा इतना, तो 2/3 और भाग में 2/15 है तो गुना में 15/2 बनेगा, ठीक है। 2 से 2 कटेगा, 3 पंजे 15, तो हमारा ये वैल्यू आई है कितनी, 5, ठीक है जी। अब इसको सॉल्व कर लीजिए, 1/7 गुना में 4 एकम 4 और 3 7/4, तो 7 से 7 कट जाएगा, बचेगा हमारा 1/4, प्लस में कितना है 3/8, ठीक है। इसको मैं 3/8 प्लस में 1/4 को 2/8 लिख दूं तो बनेगा हमारा कितना 5/8, ठीक है। तो ये आ गया हमारा यहाँ से यहाँ तक 5/8, ठीक है जी, बीच में प्लस, तो इसको अगर हम जोड़ते हैं तो 5/8 प्लस में 5, तो कितना बनेगा 8 पंजे 40 और 5 45 बटे में 8, ठीक है, माइनस में। इसको देखिए अगर हम इसको सॉल्व करते हैं तो ये आएगा हमारा, पहले ऑफ को सॉल्व करते हैं, 2 चौका 8 1 9/2 गुना में 3 पंजे 15 1 16/3, तो 3 तिया 9 और 2 अट्ठे 16, तो यानी 8 तिया 24, 3 तिया 9, 2 अट्ठे 16, 8 तिया 24, तो ये बनेगा 5 तिया 15 और 1 16/5 भाग में 24 है, ठीक है। तो 8 दूनी 16, 8 तिया 24, तो कितना बनेगा हमारा 2/15, ठीक है, गुना में कितना है 15 बटे में 8, 15 से 15 कटेगा, 2 चौक 8, तो यानी माइनस का 1/4 यानी कि 2/8। ठीक है, तो 45 में से 2 गए तो 43/8 कितना बनेगा, 8 पंजे 40, 5 सही 3/8 हमारा आंसर होगा, ऑप्शन 4। ठीक है, अगला क्वेश्चन लेते हैं। क्या कह रहा है, compound interest on a certain sum for 2 years at 15% per annum is 3641, when the interest is compounded 8 monthly the sum is. देखिए इस तरीके के क्वेश्चंस आपको खूब देखने को मिलेंगे, CGL में भी, CPO में भी, CHSL में भी, MTS में भी। इसका जो बेस्ट तरीका हो सकता है ना, आपको कहीं नहीं मिलेगा। मैं इस तरीके का इसका तरीका बताता हूँ। देखिए क्या गिवन है हमें, 15% है, ये तो पर एनम के लिए है, यानी कि जो भाई हमें जो 15% गिवन है ये तो 12 महीने के लिए है, हमसे तो केवल 8 मंथली पूछा है तो 8 मंथली निकाल दीजिए। ठीक है, तो ये क्या आ जाएगी हमारी रेट। ठीक है, तो काटिए 4 तिया 12, 4 दूनी 8 और 3 पंजे 15। ठीक है, तो कितना आया हमारा रेट 10%। ठीक है जी, बिल्कुल ठीक है। अब ये कह रहा है जो 2 साल है, अगर हम 8 मंथली के देखें तो 2 साल में 8-8 महीने के कितने साइकिल बन जाएंगे, 3 साइकिल बन जाएंगे। ठीक है जी, अब आप मुझे इक्विवेलेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट बता दीजिए CI के लिए। CI के लिए इक्विवेलेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट 10% से 3 साइकिल या 3 ईयर का जो आपको पता होना चाहिए, ये होता है हमारा 33.1%। ठीक है जी, यहाँ तक बिल्कुल ठीक है। बस आपका सवाल हो गया। पूछा क्या है आपको, सम पूछा है, तो हम जो CI given है हमें कितना 3641, ये 33.1% की ही तो वैल्यू है, यानी कि भाई 3641 है, ये 33.1 की वैल्यू है। पॉइंट हटाने के लिए मैं गुना में 10 कर देता हूँ, और हमसे सम पूछा है तो यानी 100 की वैल्यू पूछी है बस। तो देखिए ये 11 तिया 33, 12 तिया 36 तो ज़्यादा हो जाएगा, ये लगभग इससे 11 बार कटेगा। आप गुना करके देख लीजिए, 11 कम 11 के कहाँ से ले, 11 तिया 33 और 1 34, 3 11 तिया 33 और 3 3641 ही बैठता है, इसलिए मतलब ये इससे 11 बार कटेगा और 3 0 और है, यानी कि हमारा 11,000 आ जाएगा आंसर सम। ठीक है, ऑप्शन 3। I hope आपको कॉन्सेप्ट अच्छा लगा होगा। बहुत ही इजी वे में इस तरीके का सवाल मैंने आपको समझाया, इससे पहले लेक्चर्स में भी मैं आपको समझा चुका हूँ। ठीक है, अगला क्वेश्चन लेते हैं। क्या कह रहा है, what is the mean, mean पूछा है आपसे ऑफ the, किस किस का, median and mode of the data. तो देखिए आपको इसका सबसे पहले मीडियन निकालना है। मीडियन निकालने के लिए आप क्या करेंगे, इनको असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में लिख लीजिए। तो सबसे छोटी संख्या कौन सी है आपकी, 13। कितनी बार है, 1 2, यानी 2 बार तो है आपकी 13 13। ठीक है, 14 देखते हैं, 1 2, 2 बार है आपकी 14।
ठीक है, 15 देखते हैं, 1 2, 2 बार है आपकी 15। ठीक है, अगली संख्या 16 देखते हैं तो 1 16 है आपकी एक बार। ठीक है जी, 17 देखते हैं, 17 आपकी 1 और 2 बार। ठीक है, 18 देखते हैं तो आपकी 1 1 बार है। 19 देखते हैं, 1 2 और 3, देखिए 19 आपकी है 3 बार। ठीक है, 20 देखते हैं तो 1 1 बार आपकी 20 है। ठीक है, तो ये कितनी संख्याएं होगी, 2 2 4 और 2 6, 7 और 2 9 और 1 10, 3 13 और 1 14 है। और इनको देखते हैं तो 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14, बिल्कुल ठीक है। अब देखिए जो मीडियन होता है 14 है तो इसका मतलब 7 तो इधर से छोड़ दीजिए, 3 और 3 6 और 1 7 और 7 इधर से, उनके बीच की संख्या आएगी, यानी 16 प्लस में 17 यानी कि 33, यानी कि 16.5 आएगी। ये क्या हमारी मीडियन। ठीक है, और मोड यानी कि बहुलक, बहुलक कितना आएगा आपका, जो सबसे ज़्यादा बार आ रहा हो वो आप देख सकते हैं। सबसे ज़्यादा बार क्या आया आपका 19, तो ये है आपका बहुलक यानी कि मोड कितना है 19। क्या कह रहा है, इनका मीन निकाल दीजिए इन दोनों का, मीन बोले तो इनकी एवरेज, तो यानी 19 और 16.5, यानी कि मीन आएगा हमारा कितना, 19 प्लस में 16.5 बाई 2 कितना आ जाएगा, 19 और 16 35.5 बटे में 2, तो 17 दूनी 17.5 यानी कि 17.75 हमारा आंसर आ जाएगा। ऑप्शन 3 हमारा आंसर होगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन लेते हैं। देखिए जो टोटल नंबर ऑफ एम्प्लॉयज़ हैं वो हैं 300। ठीक है, क्या कह रहा है, the total number of the employees in offices C and E। तो देखिए सी में कितने हैं 78 और ई में कितने हैं 18, तो कितना हो गया total 96, 96 degree. Is what percent less than the number of the employees in office A। A में कितने हैं जी 108।
तो देखिए जो 300 वैल्यू है ये तो है 360 की, हमें निकालनी है 96 की। 1 0 से 1 0, 6 6 36, 6 पंजे 30 और 6 से काटेंगे तो 16 छक्के 96, ये कितना आ गया हमारा 80। इसको देखते हैं तो जो हमारी 300 वैल्यू है ये है 360 की और हमें निकालनी है 108 की। 1 0 से 1 0, 36 तिया 108, तो कितना आ जाएगा 30 तिया 90। कह रहा है ये इससे कितना कम है भाई, कितना कम है, 10 कम है, कितने से, 90 से। तो 1/9, 1/9 कितना होता है हमारा परसेंटेज में, 11 सही 1/9%। ये हमारा आंसर होगा ऑप्शन 1। I hope आपको क्लियर होगा। अगला क्वेश्चन लेते हैं। क्या कह रहा है, A can do a work in 30 days. A किसी काम को 30 दिनों में कर सकता है, ठीक है। कह रहा है B is 25% more efficient than A. देखिए 25% का मतलब होता है हमारा 1/4। कह रहा है बी है वो 25% ज़्यादा है, अगर ए 4 है तो बी उससे 1 ज़्यादा है यानी कि 5 है। ए और बी की एफिशिएंसी आ गई, ठीक है। And C is 20% more efficient than B, यानी 20% का मतलब क्या होता है हमारा 1/5, ठीक है। तो अगर बी हमारा 5 है तो सी कितना है, 1 ज़्यादा यानी कि 6। ये तीनों की एफिशिएंसी आ गई। तो देखिए टोटल वर्क कितना आ गया हमारा यहाँ से, ए की एफिशिएंसी 4 है और 30 दिन में करता है तो हमारा टोटल वर्क आ जाएगा कितना, 30 गुना में 4 यानी कि 120। ठीक है जी, बिल्कुल ठीक है। कह रहा है A and B work together for 10 days. तो देखिए ए और बी की एफिशिएंसी कितनी है, 5 और 4 9, 9 की एफिशिएंसी से इन्होंने 10 दिन में कितना काम कर दिया, 90। ठीक है जी, 120 में से इन्होंने 90 काम कर दिया तो काम कितना बचा, 30। ठीक है। क्या कह रहा है, C alone complete the remaining work in x days, what is the value of x. तो इस 30 काम को सी यानी 6 की एफिशिएंसी से कितने दिन में कर देगा, 6 पंजे 30, 5 दिन में। यही हमारा आंसर होगा ऑप्शन 4। तो दोस्तों इतना अच्छा सवाल मैंने बिल्कुल इजी वे में आपको समझाया है। I hope आपको कॉन्सेप्ट अच्छा लगा होगा। अगला क्वेश्चन लेते हैं। देखिए पहले आप यहाँ तक सॉल्व कीजिए इसको, 12 तिया 36, ठीक है, 2/36 यानी कि 1/18 गुना में 6 तिया 18 यानी कि 1/3 आ गया माइनस में। अगर हम इसको सॉल्व करते हैं तो 3 में से 2 जाएगा तो -1, -1 और गुना में 2 करेंगे तो यानी कि -2, तो 3/2 माइनस और -2, तो 2 से 2 कट जाएगा, यानी कि ये प्लस का, ये तो 2 ही आएगा, तो ये माइनस इधर है पहले से ही यहाँ, तो ये प्लस का आ जाएगा कितना 3। ठीक है, ये प्लस का यहाँ से यहाँ तक देखिए 2 3 6, 3/6 यानी कि 1/2। ठीक है जी, एलसीएम आ गया हमारा 6, तो 3 दूनी 6 प्लस में 6 3 18 प्लस में 2 3 6, तो कितना आएगा 18 3 21 और 2 23 बटे में 6 हमारा आंसर होगा, ऑप्शन 2। ठीक है, अगला क्वेश्चन लेते हैं। क्या कह रहा है, the simple interest on a sum of 4800 रुपये for 4.5 years at a certain rate of interest per annum is 1684.80। ठीक है, what will be the amount of the same sum at the same rate for 6 सही 2/3 years at the simple interest। तो देखिए SI हमें गिवन है, तो SI होता है हमारा मूलधन 4800 गुना में दर यानी कि रेट हमें निकालनी है, इंटू में समय दे रखा है हमें 4.5 यानी कि 9/2 ईयर्स अपॉन में 100, और ये गिवन है हमें कितने के 1684.80, पॉइंट हटाने के लिए मैं नीचे 100 कर देता हूँ। ठीक है जी, बिल्कुल ठीक है। अब देखिए काट लीजिए इसको, 100 से तो ये 100 कट जाएगा और एक जीरो से एक जीरो कट जाएगी। ठीक है, और 2 से काट लीजिए इसको 240 बार। ठीक है, अब देखिए 9 से कटेगा ये, 9 से काटते हैं इसको तो 9 एकम 9 बचे 7, 9 8 72 बचे 6, 9 7 63, 9 दूनी 18। ठीक है, अब देखिए 8 से काटिए, 8 तिया 24 0 और 8 से काटेंगे तो 8 दूनी 16 बचे 2, 8 तिया 24 बचे 3, 8 चौक 32। ठीक है, 3 से काटिए, 3 से काटेंगे तो 3 सत्ते 21, 3 अट्ठे 24, तो यानी 7.8% हमारी रेट आ गई। रेट कितनी आ गई, यहाँ 10 है ना, बटे में मैंने 10 कर दिया, यानी रेट आ गई हमारी 7.8%। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। अब क्या कह रहा है, अमाउंट निकाल दीजिए उसी 4800 रुपये पर इस रेट से यानी 7.8% से बटे 10 कर देता हूँ पॉइंट हटाने के लिए, गुना में समय कितना है 6 3 18 और 2 20 बटे 3 अपॉन में 100। ठीक है, तो देखिए 2 0 से 2 0, 10 दूनी 20, 3 से काटेंगे ये 2 है, 3 से काटेंगे तो 16 3 48, तो देखिए 2 8 16, 2 7 14 और 1 15, इन दोनों की गुना की है मैंने, गुना में 16, कितना बनेगा आपका 16 छक्के 96 9 और 16 पंजे 80 और 9 89, हासिल का 8, 16 कम 16 और 8 2496। ये आया हमारा क्या SI। अगर अमाउंट पूछी है तो 4800 हमारा प्रिंसिपल था और इसमें जोड़ दीजिए ये SI 2496, कितना बनेगा हमारा 7296। ये आंसर होगा ऑप्शन 3। ठीक है, अगला क्वेश्चन लेते हैं। क्या कह रहा है, A can do a 33 से 1/3% of work in 10 days. तो एक 1/3 काम अगर 10 दिन में करता है तो पूरा काम कितने दिन में कर देगा, 10 या 30 दिन में। ठीक है, यहाँ तक। और बी 1/5 यानी 20% काम को 9 दिन में करता है, तो 1/5 9 दिन में करता है तो 9 पंजे 45, पूरा काम कितने दिन में कर देगा बी, 45 दिन में। मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ। ठीक है, अब देखिए टोटल वर्क मान लेता हूँ मैं कितना, 90। ए की एफिशिएंसी कितनी आ जाएगी, तो देखिए ए की एफिशिएंसी आएगी 30 तिया 90 3, बी की आएगी 45 दूनी 90 2। ठीक है जी, क्या करा उन दोनों ने मिलकर 8 दिनों तक काम किया, तो दोनों की एफिशिएंसी है 5 और 8 दिन में 5 की एफिशिएंसी से इन्होंने कितना काम कर दिया, 40, तो 40 इन्होंने कर दिया, तो काम बचा कितना है, 50। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। कह रहा है C alone completed the 30% of the remaining work in 10 days. तो देखिए कह रहा है जो रिमेनिंग वर्क है ना, रिमेनिंग वर्क कितना है 50, इसका 30% यानी कि 3/10 काम कितने दिन में कर रहा है, 10 दिन में, यही बोला है ना। तो ये क्या आ गई हमारी सी की एफिशिएंसी। सी की एफिशिएंसी अभी लिख लेते हैं काट के। तो देखिए 1 0 से 1 0, 5 दूनी 10, तो सी की एफिशिएंसी कितनी आ गई हमारी 3/2। ठीक है, अब क्या कह रहा है, A and C together can do the same work in, तो ए की एफिशिएंसी है 3 और सी की एफिशिएंसी है 3/2, तो ए प्लस सी की एफिशिएंसी कितनी आ जाएगी, 3 प्लस में 3/2, 3 दूनी 6 और 3 9/2। ठीक है, तो काम कितना था जी टोटल 90, और 9/2 की एफिशिएंसी से कितने दिन में कर देगा, 9 से कटेगा ये 10 बार, तो 10 दूनी 20 दिन में कर देगा।
20 आंसर होगा ऑप्शन 4। दोस्तों मैं आशा करता हूं कि कॉन्सेप्ट आपको अच्छे लग रहे होंगे। अगला क्वेश्चन लेते हैं, क्या कह रहा है, Suman divided a certain sum between her 3 daughters in the ratio 2:3:4। Had she divided sum in the ratio, इतने में अगर वो डिवाइड करता तो देखिए पहले उसने डिवाइड किया कितने में, 2:3:4 में, ठीक है। अब कह रहा है अगर वो इस रेशियो में डिवाइड करता कितने में, 1/2 रेशियो 1/3 रेशियो 1/4। तो देखिए मैंने एलसीएम ले लिया 12, तो 2 छिक्के 12, 3 चौक 12, 4 तिया 12। कह रहा 6:4:3 में अगर वो डिवाइड करता तो the daughter who got least share earlier, जो पहले सबसे कम प्राप्त कर रही थी, कितना कम प्राप्त कर रही थी, 2, ठीक है, वुड have got 3500 मोर, तो यानी अभी वो कितना कर रही है, 6। तो कह रहे कितना ज़्यादा हमारे हिसाब से 4 और सवाल के हिसाब से कितना 3500, ठीक है। तो कह रहा है this sum was, यानी पहले सम कितना था, तो देखिए 2 और 3 5 और 4 9, 9 की वैल्यू पूछी है, यानी 3500 जो वैल्यू है वो 4 की है और हमसे पूछी है 9 की वैल्यू। तो काटिए 4 से, 4 अट्ठे 32, 4 सत्ते 28, 4 पंजे 20, 9 पंजे 45, यूनिट डिजिट 5 आएगा जो कि एक ही ऑप्शन में है, ऑप्शन 4, ठीक है। अगला क्वेश्चन लेते हैं। The marked price of an article is 2560, ठीक है। During a sale two successive discounts of 20% and X percent are offered on it. If the selling price of the article is इतना then value of X is. तो देखिए मान लेते हैं भाई, मान लेते हैं ये MRP है और ये SP है डिस्काउंट के बाद जिसमें बेचा है आर्टिकल, ठीक है। तो पहला जो डिस्काउंट दिया है वो दिया है 20% का, और 20% का मतलब होता है 1/5, यानी उसकी MRP 5 थी तो उस पर 1 का डिस्काउंट दे के 4 में बेची है, तो हम कह सकते हैं 5 की वस्तु 4 में बेची है। और जो दूसरा डिस्काउंट है X का, उसको हम मान लेते हैं उसका MRP A था और डिस्काउंट दे के उसको B में बेच दिया, तो MRP total कितना बन गया 5A और SP कितना बन गया टोटल 4B, ठीक है। तो यहाँ हमारा MRP कितना है 2560 और SP कितना है 1679.36, ठीक है। तो देखिए हम MRP upon में SP का रेशियो लेते हैं यहाँ, तो हमारा बनेगा MRP given है हमें 2560 और SP given है कितना 1679.36, पॉइंट हटाने के लिए मैं 100 से गुना कर देता हूँ, ठीक है जी, बिल्कुल ठीक है। अब देखिए 5 से काटिए, 5 से काटेंगे तो 5 पंजे 25, 5 एकम 5, 5 दूनी 10। 4 से काटेंगे तो ये कटेगा 4 चौक 16, 4 एकम 4, 4 नम 36, 4 अट्ठे 32, 4 चौक 16। ठीक है, 8 से काटते हैं, 8 एकम 8, 8 दो कट जाएगा। तो देखिए 8 से काटेंगे तो 8 6 48, बचे 3, 8 चौक 32। 8 से काटेंगे तो 8 पंजे 40, 8 दूनी 16, बचे 3, बचे 3, 8 चौक 32, बचे 6 और 8 8 64। ठीक है जी। फिर 8 से काटिए, 16 से काट लीजिए, 16 3 48, बचे 2, 16 कम 16, बचे कितने, 16 से नहीं कटेगा। 8 से काटिए, 8 8 64, 8 से काटेंगे तो 8 6 48, बचे 4, 8 पंजे 40, बचे 4, 8 6 48। 8 से काटिए, 8 8 64 और 8 दूनी 16। ठीक है, 2 से काटेंगे तो 50 और 2 से काटेंगे तो 41, तो आएगा हमारा 50। तो हम कह सकते हैं ये MRP था और ये SP था, हमने इसी का रेशियो लिया था। तो हमारा MP और SP का जो रेशियो आया है, जो हमने A और B माना था, वो है कितना, 50 और 41। तो आप मुझे बताइए कितने की छूट दी है, 9 की। कितने पर, इस 50 पर, तो 100 पर कितनी परसेंटेज के लिए, 50 दूनी 100, तो यानी कि जो हमने x percent की छूट थी वो कितनी आ गई हमारी, 18%। ये हमारा आंसर होगा ऑप्शन 4। I hope आपको कॉन्सेप्ट अच्छा लगा होगा। देखिए यहाँ तक तो हमने कुछ नहीं किया, बस इस काट पीट में आपको इतना तो भाई करना ही पड़ेगा। अगला क्वेश्चन लेते हैं, क्या कह रहा है, a person can row 5 metre per second in still water, the speed of the stream is 6 kilometre per hour. देखिए ये मीटर पर सेकंड है, ये किलोमीटर पर आवर है। तो टाइम पूछा है हमें घंटे में, taken by him to row a distance of 76.8 kilometre down stream. ठीक है, तो देखिए इस मीटर पर सेकंड यानी कि ये हमारे क्या है, x की वैल्यू है, ये हमारी x की वैल्यू है, वो कितनी है, 5 गुना में 18/5 में कर देता हूँ इसको, तो आएगा ये हमारा 18 किलोमीटर पर आवर। और y की वैल्यू कितनी है, यानी स्ट्रीम की, वो है हमारी 6 किलोमीटर पर आवर। तो डाउन स्ट्रीम कितनी बन जाएगी हमारी स्पीड, वो बनेगी हमारी दोनों का सम बाई 2, यानी 18 और सॉरी दोनों का सम यानी कि 18 और 6 24 किलोमीटर पर आवर। ठीक है, अब देखिए हमसे पूछा है समय, समय होता है हमारा दूरी बटे चाल यानी डिस्टेंस अपॉन में स्पीड। डिस्टेंस कितनी दे रखी है 76.8 अपॉन में कितनी 24, पॉइंट हटाने के लिए बटे में 10 कर दीजिए, काटिए इसको। देखिए 24 से काटते हैं इसको तो 24 3 72 और बचे कितने 4, 24 दूनी 48 और नीचे 10 है तो पॉइंट लगा दीजिए, तो 3.2 हमारा आंसर आ जाएगा, 3.2 आवर्स, ऑप्शन 3। I hope आपको क्लियर होगा। अगला क्वेश्चन लेते हैं, the value of, देखिए ये सॉल्व करना है, इजी से क्वेश्चन है, पहले आप इसको सॉल्व करिए। तो देखिए 3 दूनी 6 ऑफ करेंगे तो 3 दूनी 6 बनेगा, 6 चौक 24, 16 बटे 24 हमारा बनेगा 8 दूनी 16, 8 तिया 24, 3 दूनी 6। देखिए एक मिनट ऐसे करिए, आप पहले ऑफ को सॉल्व करिए, 3 दूनी 6 गुना में, फिर आप इसको सॉल्व करिए भाग को, 4 चौक 16, ठीक है, तो बनेगा हमारा 6 चौक 24 यानी 16 माइनस में 24 कितना बनेगा हमारा माइनस का 8, ठीक है, और यहाँ आपका माइनस है तो बनेगा हमारा 19 प्लस में 8 कितना बन गया 27, और यहाँ प्लस में 5 है तो कितना बन जाएगा 32, ठीक है, यहाँ तक। और 48 बटे में 32 हमारा बनेगा 16 3 48, 16 दूनी 32, 3 बटे 2 हमारा आंसर होगा ऑप्शन 2। ठीक है, अगला क्वेश्चन लेते हैं। क्या कह रहा है, in which office is the number of the employees approximately 18% more than the average number of the employees working in offices A C D E। तो देखिए ए सी यानी 108 और 78 कितना बन गया 186, और डी और ई 60 और 18 कितना बन गया 78। इनको जोड़ लीजिए, 8 और 6 14, 18 7 25 और 1 26, 264। तो हम कह सकते हैं कि जो 300 वैल्यू है ये टोटल, ये 360 की वैल्यू है और हमसे निकालनी है कितने की, 264 की। तो कितना बनेगा भाई, 1 0 से 1 0, 6 6 36, 6 पंजे 30, 6 से काटेंगे तो 6 चौक 24 बचे 2, 6 चौक 24, 5 चौक 20, 5 चौक 20 और 2 22, 220। और कह रहा है इसकी एवरेज निकालिए तो 4 से भाग दे दीजिए, 4 पंजे 20 बचे 2, 4 पंजे 20, तो कितना आया 55। ठीक है, कह रहा है किसमें इससे 18% ज़्यादा है, कौन से उसमें? तो देखिए हम पहले एक आंसर ही चेक कर लेते हैं। अगर हम सी का चेक करके मैं आपको बता देता हूँ, तो सी का कितना है जी, 78। तो देखिए अगर हम सी का चेक करते हैं तो 300 जो वैल्यू है वो 360 की है और हमें निकालनी है 78 की। 1 0 से 1 0, 6 6 36, 6 पंजे 30 और 6 से काटेंगे तो 13 6 78, 13 पंजे 65, तो सी का आया 65। तो आप मुझे बताइए इससे कितना ज़्यादा है, 10 ज़्यादा है, कितने से, 55 से, तो 100 से कितना, 5 से काटेंगे 5 दूनी 10, 5 से काटेंगे 11, तो कितना बनेगा हमारा 200 बटे में 11, तो 11 एकम 11 बचे कितने 9, 90 11 8 88, लगभग 18% ज़्यादा है या नहीं है, बिल्कुल ज़्यादा है, इसलिए ऑप्शन सी हमारा आंसर होगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन लेते हैं। क्या कर the monthly incomes of A and B are in the ratio 2:3, the ratio of their savings are 3:4, if the income of A equal to the savings of B। तो देखिए इनकम कितनी है जी ए और बी की, 2x और 3x, और कह रहा है उनकी सेविंग्स हैं तो वो कितनी है 3y और 4y। तो क्या कह रहा है इनकम ऑफ ए, यानी कि ये income of A equal to the savings of B, यानी कि ये, तो हमें गिवन है कितना 2x बराबर 4y, 2 से कटेगा 2 बार, तो यहाँ से x और y का रेशियो आएगा कितना 2:1। क्लियर। अब पूछा क्या है हमें, then the ratio of the expenditure of A and B। तो देखिए इनकम में से अगर हम सेविंग घटाते हैं तो एक्सपेंडिचर आएगा, तो इनका ए एंड बी का एक्सपेंडिचर का रेशियो कितना आ जाएगा 2x minus में 3y ratio 3x minus में 4y। अब आप यहाँ से x और y की वैल्यू रख दीजिए यहाँ से, ठीक है। तो 2 दूनी 4 में से 3 गया तो 1, और 3 दूनी 6 में से 4 गया तो 2, 1:2 हमारा आंसर हो जाएगा, जो कि ऑप्शन 1 में है। ठीक है, अगला और लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्या कह रहा है, in office A 40% of the employees are females and 60% employees in office C are males. तो देखिए अगर हम ए की बात करते हैं पहले, तो देखिए ए है 108, तो देखिए जो 300 टोटल वैल्यू है वो 360 की है और हम निकालते हैं 108 की। ठीक है, तो देखिए 1 0 से 1 0, 36 दिया 108, तो कितना बन गया 90।
90 बन गया। क्या कह रहा है, इस 90 का बोला है इसने 40% एम्प्लॉयज इस ए में, यानी कि 90 में से 40% फीमेल्स हैं, तो इसका 40% कितना बनेगा, 9 चौक 36, तो हैं कितने फीमेल्स, तो मेल कितने बचे भाई, 54। ठीक है, आगे क्या कह रहा है, सी की बात कर रहा है ये। तो अगर हम सी को चेक करके देखते हैं तो देखिए सी का कितना है जी हमारा एंगल, सी का है 78। तो हम कह सकते हैं कि जो 300 वैल्यू है वो 360 की है और हमें निकालनी है 78 की। ठीक है, 1 0 से 1 0, 6 6 36, 6 पंजे 30 और 6 से 13 6 78, तो कितना आ जाएगा 65। ठीक है, कह रहा है इस 65 का 60% एम्प्लॉयज़ हैं वो क्या हैं, फीमेल्स, ओ सॉरी मेल्स। ठीक है, तो देखिए 60% यानी कि 3/5, इसका 65 का अगर हम 3/5 निकालते हैं तो 5 से कटेगा 13 पंजे 65, 13 3 39 तो है क्या मेल, तो फीमेल कितनी बची जी, 15 में से 9 गए तो 6, 5 में से 3 गए तो 2, 26 बची हमारी फीमेल। क्या कह रहा है ये, what is the ratio of the number of male employees in A। A में मेल एम्प्लॉयज़ कितने हैं जी, ये रहा ए और मेल एम्प्लॉयज़ हैं 54। किसके साथ में, that to that of the female employees in C। C ये रहा और इसमें फीमेल एम्प्लॉयज़ कितने हैं आपके, फीमेल हैं 26। ठीक है, 2 से काटिए 27 बार और 2 से काटेंगे तो 13 बार, तो 27 रेशो 13 हमारा आंसर होगा ऑप्शन 3। ठीक है, तो दोस्तों इस तरीके से ये टोटल क्वेश्चंस कंप्लीट होते हैं। सबसे पहले thanks for watching. अगर आपको ये कॉन्सेप्ट ये लेक्चर्स पसंद आ रहे हैं तो आप सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं अगले क्वेश्चन में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Thank you so much.